हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं Arti Saklani your chemistry tutor आपको इलेवेंथ क्लास का first chapter some basic concepts of chemistry में दो important topic, one is scientific notation जो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, और इसके बाद एक दूसरा जो इसका नेक्स्ट टॉपिक है सिग्निफिकेंट फिगर, उसको मैं आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगी। तो ये जो टॉपिक्स दो इस चैप्टर में हैं बच्चों, तो यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जो CBSE में इलेवेंथ क्लास के कोई भी आप क्वार्टरली का पेपर उठाइए, आप हाफ ईयरली का क्वेश्चन आयर देखिए या आप एनुअल का क्वेश्चन आयर देखिए, आपके फर्स्ट या सेकंड क्वेश्चन हमेशा इन्हीं दो टॉपिक से टू मार्क्स का पूछा जाता है। यहाँ से कोई लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा क्योंकि बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है। अगर आपको ये समझ में आ जाता है तो विद इन आप कुछ सेकंड्स में ही इस टू मार्क्स के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ओके, तो I hope आपको ये जब हम ये जब वीडियो पूरा आप देख लोगे तो आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो सिंपली आपका आज जो ये मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ साइंटिफिक नोटेशन, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि बच्चों what is scientific notation. तो साइंटिफिक नोटेशन बच्चों एक टेक्निक है, एक मेथड है जिससे हम यूज़ करते हैं कोई भी आपका बहुत लार्ज नंबर है या कोई बहुत स्मॉल नंबर है, उसको रिप्रेजेंट हमने कैसे करना है। रिप्रेजेंट मीन्स आपका बहुत जो लार्ज नंबर, जो बहुत लार्ज नंबर रहता है या बहुत जो स्मॉल नंबर रहता है, उसे जनरली क्या देखा गया है, उसे याद करने में, लिखने में या उससे रिलेटेड कैलकुलेशन में जो कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, जो दिक्कतें आती हैं, अगर हम उसको उस लार्ज नंबर को या उस स्मॉल नंबर को कुछ इस तरह से कन्वर्ट कर दें कि आपका वो इजीली लर्न भी हो जाए, इजीली लिख भी लें आप उसे और उससे रिलेटेड कोई भी कैलकुलेशन में आपको दिक्कत ना आए, तो उस टेक्निक को, उस मेथड को जिसमें हमने उस लार्ज नंबर को या उस स्मॉल नंबर को क्या किया, एक इजी नोटिफिकेशन के थ्रू क्या किया, रिप्रेजेंट किया, तो उस टेक्निक को हमने क्या बोला, साइंटिफिक नोटेशन कहा। ओके, तो इसका अगर मैं आपको सिंपल सा बोलूँगी कि what is scientific notation, तो it is the way to represent both very small and very large numbers in the scientific manner. Okay बच्चों, कि ये आपका एक मेथड है, एक साइंटिफिक मैनर है जिसके थ्रू हम बहुत स्मॉल नंबर या बहुत लार्ज नंबर को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, और ये टेक्निक हमने क्यों यूज़ की, मैंने अभी बताया आपको कि जो बहुत लार्ज नंबर्स होते हैं या बहुत जो स्मॉल नंबर्स होते हैं उनको जनरली क्या देखा गया है कि उनको लर्न करने में, उनको लिखने में या उनसे रिलेटेड कैलकुलेशन करने में क्या आती हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, जिसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, एक सिंपल मेथड यूज़ करना पड़ता है और उसी मेथड को हमने या उसी रिप्रेजेंटेशन को हमने कि जिससे हमने उस स्मॉल नंबर को ईजिली लर्न कर लिया, उस कॉन्सेप्ट को हमने क्या कहा, साइंटिफिक नोटेशन कहा। Understood? Next, in general scientific notation a number is expressed in the form of n into capital N into 10 to the power small n, where n capital N is called digit term between 1 to 9.999 and small n is an integer called the exponent. Okay बच्चों, तो साइंटिफिक नोटेशन को अगर मैं बोलूँ तो साइंटिफिक नोटेशन आपका एक सिंपल सा एक एक्सप्रेशन है जिसमें हम किसी भी डिजिट को बिटवीन आपका जनरली आपकी डिजिट्स कहाँ तक वो होती हैं, किस किस के बीच में रहती हैं, तो वन टू आपका nine point nine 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 के बीच में आपकी मैक्सिमम आपकी डिजिट्स आ जाती हैं। उसी के बाद आपका क्या होता है, रिपीट होती रहती हैं डिजिट्स। ठीक, तो अगर आप किसी भी डिजिट को टेन टू द पावर में एक्सप्रेस करते हैं, ओके, अभी मैं आपको बताऊंगी, आपको सिंपल सा समझ में आ जाएगा कि what is ten to the power. तो जैसे भी हम किसी भी डिजिट को टेन टू द रेज में हम एक्सप्रेस करते हैं तो हम उसको क्या बोलेंगे, वो उसका साइंटिफिक नोटेशन है। ओके, तो टेन टू द पावर में हम कब किसी डिजिट को लिखते हैं, सिंपल सा टेन की पावर में अगर हम किसी डिजिट को लिखते हैं, किसी लार्ज नंबर को या किसी स्मॉल नंबर को, तो हम उसको टेन टू द रेज में तभी लिखेंगे जब हम उस लार्ज नंबर या स्मॉलर नंबर में क्या करेंगे, डेसिमल पॉइंट को क्या करेंगे, मूव करवाएंगे फ्रॉम राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट। अभी आपको ये पूरा वीडियो देखिए, आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट हम क्या करते हैं, वीडियो डेसिमल पॉइंट को मूव करवाते हैं। सबसे पहले मैं आपका इसमें बताऊंगी addition and subtraction in scientific notation. अगर आपके पास एग्जाम में पूछ लिया जाता है कोई कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन और बोला जाता है what is the scientific notation या what is the scientific notation of the given calculation, तो आपको उसको किस तरह से सॉल्व करना है in condition of addition and subtraction. तो हम क्या करेंगे, to add or subtract number in scientific notation the power of ten called exponent must be same in both the numbers. इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। अगर आपके पास कैलकुलेशन एडिशन बेस्ड है या आपका सब्सट्रैक्शन बेस्ड कैलकुलेशन आपको गिवन है और आपको बोला गया है कि इसका साइंटिफिक नोटेशन आप बताइए, तो सबसे पहले आपके पास जितने भी नंबर्स गिवन हैं उस एडिशन वाले न्यूमेरिकल में या उस सब्सट्रैक्शन वाले कैलकुलेशंस में आप क्या करेंगे, जितने भी नंबर हैं उनके अगर आप ten to the power same कर सकते हैं तो आप उनकी टेन टू द पावर को क्या कर देंगे, सबसे पहले सेम करेंगे और फिर उसको हम सॉल्व करेंगे। इन सपोज मैं आपका एक इसमें एग्जांपल ले रही हूँ।
आपका सपोज ये कैलकुलेशन आपको दे दी जाती है और इस पे आपको साइंटिफिक नोटेशन को पूछा जाता है। कैलकुलेशन क्या है आपका, six point two three four into ten to the power four plus one point two zero three into ten to the power three. अगर आपका इससे पूछा जाता है कि what is the scientific notation of the this calculation, तो आप क्या करेंगे, आपने सबसे पहले देखना है कि टेन टू द रेज दो डिजिट है आपके पास, दो को आपको प्लस करना है, एक है आपका six point two three four और second digit is one point two one point two zero three into ten to the raise three. Okay, अब आपको इन दो डिजिट्स में टेन टू द पावर देखनी है, एक में है टेन टू द पावर फोर, एक में है आपकी टेन टू द पावर थ्री। तो आप क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले आपने करना है, इसमें आपने सबसे पहले इन टेन टू द पावर को क्या करना है, सेम करना है। Okay, ten to the power अब आपकी सेम कैसे होगी, ten to the power same करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो सेकेंड नंबर है वन पॉइंट टू ज़ीरो थ्री, इसमें आपने डेसिमल पॉइंट को क्या करना है, मूव करवाना है। ठीक, अब आपका अगर हम ऐसा क्या करें कि टेन टू द पावर फोर हो जाए, इस नंबर में भी आपका टेन टू द पावर फोर हो जाए, तो सिंपल मैं बोलूँगी कि जो ये वन पॉइंट टू ज़ीरो थ्री है, इसमें अगर मैं इस डेसिमल पॉइंट को कहाँ ले आऊँ, फ्रंट में ले आऊँ, तो आपकी टेन टू द पावर क्या हो जाएंगी, into ten to the power one जो होगी एक बढ़ जाएगी। ओके, तो टेन टू द पावर आपके पास क्या है, टेन टू द पावर पहले ही आपके पास थ्री है। अगर मैं इस डेसिमल पॉइंट को फ्रंट में ले आती हूँ तो आपकी टेन टू द पावर एक और बढ़ जाएगी और टेन टू द पावर आपकी हो जाएंगी फोर। ओके, तो हम इसको किस तरह से लिखेंगे, आपका ये हो जाएगा six point, first digit is six point two three four into ten to the power four plus second digit is zero point one two zero three into ten to the power four लिख सकते हैं। ठीक, बहुत सिंपल सा वो बताया मैंने कि डेसिमल पॉइंट को हम मूव करवा रहे हैं आगे की साइड, इसलिए आपकी टेन टू द पावर एक क्या हुई, आपकी इंक्रीज हो गई। ठीक, अब आपकी दोनों नंबर्स की टेन टू द पावर क्या हो गई है, सेम हो गई है, ten to the power four, ten to the power four. अब हम क्या कर देंगे, इस पावर को कॉमन ले लेंगे और जो आपके पास नंबर वैल्यू है उसको हम प्लस कर देंगे। तो इसको मैं किस तरह से लिख सकती हूँ, six point two three four plus zero point one two zero three, ये आपका कॉमन आ गया, ये आपने क्या करा, इसको अपने प्लस कर देंगे डिजिट को, into ten to the power four आपका क्या आ गया, कॉमन आ गया। ठीक, अब जब हम इन दोनों को प्लस करेंगे, इन दोनों को हमने प्लस किया तो इन दोनों को प्लस करने पे आपका आ गया six point three five four three into ten to the power four जो है आपका ये आंसर आ गया। ओके, तो अगर आपके पास ऐसी कोई कैलकुलेशन दे दी जाती है तो उसमें आपने इस तरह से सॉल्व करके आपका क्या निकालना है, साइंटिफिक नोटेशन निकालना है। That means scientific notation of this calculation is this. Okay, एक एग्जांपल हम किसका, सब्सट्रैक्शन का भी ले लेते हैं। सब्सट्रैक्शन में भी अगर सेम आपकी कंडीशन बनती है six point two three four into ten to the power four into minus one point two zero three into ten to the raise three. तो इसमें भी हमने क्या करना है, टेन टू द रेज पहले सेम करनी है। टेन टू द रेज हमने सेम करने के लिए क्या किया, सेम मैंने वही मेथड किया कि डेसिमल पॉइंट को हम कहाँ ले गए, फ्रंट में ले गए। डेसिमल पॉइंट जैसे ही हम फ्रंट में ले गए आपकी टेन की पावर क्या हो गई, एक बढ़ गई, और आपका ये नंबर हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे zero point one two zero three into ten to the power four. अब आपकी टेन टू द पावर जब बोथ साइड आपकी बोथ नंबर्स में क्या हो गई, सेम हो गई टेन टू द पावर फोर, तो इसको हम कॉमन ले लेंगे जैसे हमने अर्लियर उस फर्स्ट एग्जाम्पल में किया था। और जो दोनों नंबर्स हैं six point two three four zero minus कर देंगे इसमें से zero point one two zero three, okay, और टेन टू द पावर फोर आपका कॉमन आ जाएगा। तो जब हम इसको करेंगे तो आपका जब माइनस करेंगे हम six point two three four में से zero point one two zero three, तो आपका आंसर आएगा six point one one three seven और into ten to the power four जो हमने कॉमन लिया था। तो अगर आपके पास सब्सट्रैक्शन आता है तब भी हमने सेम मेथड अप्लाई किया, ओके, और अगर आपके पास एडिशन आता है तब भी हमने सेम मेथड अप्लाई किया, ओके। तो टेन टू द पावर अगर आप सेम कर सकते हैं तो टेन टू द पावर आप सेम करेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, टेन टू द पावर को कॉमन लेके आप जो डिजिट्स हैं उनको प्लस या माइनस करके अपना फाइनल आंसर जो है साइंटिफिक नोटेशन का वो आप दे देंगे। Understood. Next is in condition of multiplication and division. अगर आपके पास कैलकुलेशन जो है वो आपका मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न बेस्ड है और उसमें आपको साइंटिफिक नोटेशन फाइंड आउट करना है तो उसको हम किस तरह से करेंगे बच्चों। तो मल्टीप्लिकेशन की कंडीशन और डिवीज़न की कंडीशन में आपने थोड़े से दो फॉर्मूले ध्यान रखने हैं। मल्टीप्लिकेशन की कंडीशन में क्या करेंगे आप, जो दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है उनके साथ टेन की अगर पावर है तो टेन की पावर क्या हो जाती है, मल्टीप्लिकेशन की कंडीशन में प्लस हो जाती हैं। इस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखेंगे आप। If ten to the power x into ten to the power y, so आपका टेन टू द पावर हो जाएगा फाइनल आंसर में x plus y. Understood. And next is in condition of division. Division में if ten to the raise x divide by ten to the power y gives out, आपका क्या से सॉल्व करेंगे इसे, टेन टू द पावर हो जाएगी एक्स माइनस वाई, ओके। तो हम एक्स में से टेन टू द पावर जो आपके नीचे हैं उनको माइनस कर देंगे तो आपका फाइनल जो आंसर आएगा उनमें हम क्या कर देंगे, उसको पुट करके आपका आंसर बता देंगे, ओके। एग्जाम्पल लेते हैं इसका भी। सपोज आपके पास एक कैलकुलेशन दे दी गई है multiplication based three point zero two five into ten to the power three into six point two one seven into ten to the power minus six. इसको आपको पूछा गया है what is the scientific notation in the given calculation. तो आप क्या करेंगे, इसमें आपको ten to the power same नहीं करनी है, आपने सिर्फ x प्लस वाई करना है। दैट मीन्स बोथ नंबर की जो टेन टू द पावर है उनको हमने प्लस कर देना है। ओके, तो आप मल्टीप्लिकेशन किसका करोगे? मल्टीप्लिकेशन आपने करना है three point zero two five and six point two one seven का। इन दोनों का जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं बच्चों तो आंसर आ जाता है आपका eighteen point one, eighteen point eight one. Okay, और ten to the power, ten to the power अब हम एक साइड ले जाएंगे, टेन टू द पावर है आपके पास three and ten to the power है माइनस सिक्स। अब हम क्या करेंगे, टेन टू द पावर लिखेंगे थ्री प्लस करना था आपका क्या हो जाएगा three plus minus six, ten to the power three x plus y बोला था in condition of multiplication minus six, तो क्या हो जाएगा आपका ten to the power three plus minus का माइनस और सिक्स। ओके, तो टेन टू द पावर हमारे पास फाइनल कितनी आ गई, माइनस थ्री आ गई, माइनस थ्री नहीं माइनस थ्री आ गई। ओके, तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। ठीक, अब आपका साइंटिफिक नोटेशन एक चीज़ और है बच्चों जो आपने ध्यान रखना है। साइंटिफिक नोटेशन में आपने इस तरह से सॉल्व करना है। ये आ गया आपका eighteen point eight one into ten to the raise minus three. ठीक है, अब eighteen point eight one into ten to the power minus three आपका ये आ गया। इसमें आप आपने क्या करना है, आपका अगर हो सके तो आपने जो फाइनल आंसर देना है वो आपने फाइनल आंसर क्या देना है, फाइनल आंसर आपने, अ, टेन, अ, जो आपके पास नंबर आया है उसमें आपने डेसिमल पॉइंट को एक सिग्निफि-, एक नॉन जीरो डिजिट्स के पीछे मूव करवाना है। जैसे आपका फाइनल आंसर था एटीन पॉइंट एट वन, ठीक, तो एटीन पॉइंट एट वन को मैं ये भी लिख सकती हूँ into ten to the raise कितनी थी इसके साथ, माइनस थ्री थी। अब एटीन पॉइंट एट वन को मैं अगर ये डेसिमल पॉइंट कहाँ ले जाऊँ, फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के पीछे ले जाऊँ, मतलब वन पॉइंट एट लिखूँ इसे, वन पॉइंट एट वन, तो आपका क्या हो जाएगा टेन टू द पावर आपके पास माइनस की टू पहले से थी। ठीक, अब जब मैंने डेसिमल प्लेस आपका एक मूव करवाया तो आपका कहाँ से कहाँ करवाया, आपका right hand side to left hand side कराया, ऐसे में मूव करवाया। और कितने डेसिमल प्लेस कराए, वन डेसिमल प्लेस कराए, तो one decimal place from right to left करवाने पे आपकी क्या हो जाएंगी, ten to the power plus one, एक टेन टू द पावर में डिफरेंस आएगा। ओके, तो माइनस की टू, माइनस की थ्री थी हमारे पास, सॉरी माइनस की थ्री प्लस वन, तो क्या आ जाएगा आपका फाइनल आंसर, आपका आंसर आ जाएगा eighteen, one point one point eight one, one point eight eight one into ten to the power में से आपका माइनस थ्री में से प्लस वन हो जाएगा, तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा टू। ओके, यहाँ पे आपका ये डेसिमल पॉइंट थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, आप इसको ध्यान रखेंगे। ओके, Now turn to next page. आपका मैंने एक डिवीज़न बेस्ड भी आपका न्यूमेरिकल ले रखा है कि अगर सपोज आपके पास डिवीज़न से रिलेटेड आपका पूछा जाता है साइंटिफिक नोटेशन में, तो आपका अगर डिवीज़न का कोई क्वेश्चन है, सपोज आपके पास 3.81 into ten to the power twelve upon six point two two into ten to the power twenty three है, इस पर आपका पूछा जाता है what is the significant figure of the following calculation. तो आप क्या करेंगे, आपने सिंपल सा ध्यान रखना है, ten to the power x divide by ten to the power y, क्या हो जाता है उसका final answer, ten to the power x minus y. Okay, तो हम क्या करेंगे, इसमें हमने डिवीज़न करना है केवल इन दो का। जैसे हम सिंपल करते हैं 3.81 डिवाइड बाय 6.22, इसको हम सिंपल डिवाइड कर देंगे। और टेन टू द पावर जो थी x क्या है 12 है और y क्या है आपका 23 है, तो इसको हम क्या कर देंगे अलग से सॉल्व कर देंगे। तो कैसे करेंगे, ten to the power x minus y से, तो ten to the power twelve minus twenty three. Okay, तो हमने जब इसको सॉल्व किया, जब डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, 0.613। और टेन टू द पावर जब हमने ट्वेल्व माइनस ट्वेंटी थ्री करेंगे तो टेन टू द पावर आपके पास आ जाएँगे माइनस की 11। ओके, अब सेम वही कि आपका आंसर आया 0.613 into ten to the raise minus eleven. अब मैंने बोला साइंटिफिक नोटेशन में हमने क्या करना है, ये डेसिमल पॉइंट का है सारा खेल बच्चों। डेसिमल पॉइंट को हमने फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के पीछे लिखना है। तो मैं अगर इसको ये लिखना चाहूँ 6.13, तो 10 की पावर क्या हो जाएँगे आपकी। अब मैंने डेसिमल पॉइंट को कहाँ से कहाँ मूव करवाया, इस चीज़ का ध्यान रखना बच्चों। अब मैंने आपका decimal point left hand side to right hand side move करवाया, कितना मूव करवाया, सिर्फ एक डेसिमल प्लेस मूव करवाया, ठीक है। 6 के बाद ले गई तो सिर्फ 6 एक नंबर था जिसके पीछे मैं उस डेसिमल पॉइंट को ले गई। तो आपका क्या हुआ, आपका डेसिमल पॉइंट को मूव करवाया from left to right, okay, और एक डेसिमल प्लेस, इसलिए आपकी जो टेन टू the power eleven पहले से थी, एक आपकी टेन टू द रेज आपकी माइनस वन अगेन रेज होगी, और आपका जो फाइनल आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका six point one three into ten to the power minus का 12। ओके, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे बच्चों। हमने क्या किया, सॉरी, हमने किया आपका डेसिमल प्लेस को मूव करवाया फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, इसलिए हमारा फाइनल आंसर हो गया आपका 6.13 into ten to the power minus twelve. Okay, अब मैं आपको दो पॉइंट नोट के बता रही हूँ, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे और साइंटिफिक नोटेशन से आपको कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। और 2 मार्क्स जो आपका मैं बोल रही हूँ इलेवेंथ के किसी भी क्वेश्चन आयर में कोई भी एग्जाम अगर मिड टर्म्स होते हैं, फाइनल एग्जाम होते हैं, आपका एक क्वेश्चन आपका इसी टॉपिक से पूछा जाएगा।
ये टॉपिक से नहीं होगा तो आपका ऐसा ही एक दूसरा छोटा सा टॉपिक है सिग्निफिकेंट फिगर, जिसे मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड करवाऊंगी। आपका कंफर्म क्वेश्चन है कि आपका इन दो टॉपिक्स, ये दो टॉपिक्स अगर आपके क्लियर हो जाते हैं तो आपका टू मार्क्स आपका इन्हीं दो टॉपिक से पूछा जाएगा। नेक्स्ट आपका मैं नोट बोल रही हूँ, इनको आप ध्यान रखेंगे और नोट करते हुए चलेंगे साथ ही साथ। When we move decimal point from left to right, अगर हम अपना डेसिमल पॉइंट कहाँ से कहाँ मूव करवा रहे हैं, लेफ्ट टू राइट मतलब ऐसे में मूव करवा रहे हैं, ठीक, तो आपकी जो टेन टू द पावर होंगी वो ऑलवेज आपकी नेगेटिव आएंगी। और कितने नेगेटिव आएंगी, जितने आप डेसिमल प्लेस क्या करेंगे, डेसिमल पॉइंट को मूव करवाएंगे। ओके, अभी हम इसका एग्जाम्पल लेंगे एक। मैंने इसका एक एग्जाम्पल लिया है बच्चों। एग्जाम्पल है आपका suppose six zero point zero zero six two, ऐसा आपके पास कोई नंबर आ जाता है और आपको बोला जाता है कि इसको क्या करिए, साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करिए। तो साइंटिफिक नोटेशन में आपका मैंने अभी बताया कि साइंटिफिक नोटेशन में जो डेसिमल पॉइंट है उसको हमने क्या करना है। सबसे पहले साइंटिफिक नोटेशन में हमने करना क्या है, साइंटिफिक नोटेशन में हमने किसी भी नंबर को टेन टू द पावर में लिखना है। अब टेन टू द पावर में लिखने के लिए हमने क्या किया, हमने डेसिमल पॉइंट को मूव करवाया। डेसिमल पॉइंट आपका सिर्फ टू टाइप से मूव होता है, या तो आप उसे लेफ्ट से राइट ले जा रहे हैं या आप उसे राइट टू लेफ्ट मूव करवा रहे हैं, ठीक है। तो इस नंबर में हमने डेसिमल पॉइंट को राइट टू लेफ्ट ले जाना है या लेफ्ट टू राइट ले जाना है, इसका ध्यान रखेंगे। हमने क्या किया, हमने जो है बच्चों, हमने आपका डेसिमल पॉइंट मूव अपन क्या करना है, एक नॉन जीरो डिजिट के पीछे ले जाना है। अब इस नंबर में फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट क्या है, सिक्स, ठीक है, ये दो तो जीरो है और आपका इसमें नॉन जीरो क्या बन रहा है, सिक्स नंबर। तो दैट मीन्स हमने डेसिमल पॉइंट कहाँ लाना है, हमने decimal point first non zero के पीछे लाना है, मतलब यहाँ पे हमने उसको सेट करना है। ध्यान से समझना बच्चों, हमने डेसिमल पॉइंट लाना है सिक्स के पीछे, फर्स्ट नॉन जीरो के पीछे, मतलब मैं इसको ये लिखूंगी सिक्स पॉइंट टू। ओके, अब सिक्स पॉइंट टू अगर मैं इसे लिख रही हूँ तो मैंने कितने, कहाँ पे डेसिमल पॉइंट था और कहाँ कितने डेसिमल प्लेस मैंने उसे मूव करवाया, तो मैंने उसे सिक्स टू जीरो सिक्स, क्या था आपका नंबर, जीरो जीरो पॉइंट नंबर था जीरो पॉइंट सिक्स, नंबर था zero point zero zero six two. अब मैंने आपका क्या किया, डेसिमल पॉइंट यहाँ पे लाई, तो आपका डेसिमल पॉइंट कितने डेसिमल प्लेस क्या हुआ, मूव करा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन नंबरों के पीछे मैं कहाँ ले गई, डेसिमल पॉइंट को ले गई। और कहाँ से कहाँ को ले गई, मैंने उसको left hand side to right hand side क्या करा, मूव करवाया, ठीक है, ऐसे में मूव करवाया। तो आपकी एक चीज़ ध्यान रखोगे कि when we move left to right ten की पावर हमेशा क्या आएंगी, नेगेटिव आएंगी। अब कितने नेगेटिव आएंगी, जितने आपने डेसिमल प्लेस अपना डेसिमल पॉइंट मूव करवाया। कितने डेसिमल प्लेस मूव करवाया, थ्री डेसिमल प्लेस मूव करवाया इन दिस डिजिट। तो आपका जो टेन टू द पावर है वो आ जाएंगी माइनस की और थ्री। ओके, इन मीन्स हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको मैं लिख सकती हूँ six point two into ten to the power minus three. Understood? Okay, अब मैं इसका एक दूसरा एग्जांपल लेती हूँ कि अगर हम डेसिमल पॉइंट को क्या कर रहे हैं, डेसिमल पॉइंट को मूव करवा रहे हैं right to left, that means ऐसे में मूव करवा रहे हैं, ठीक। अभी हमने लेफ्ट टू राइट बात की थी, लेफ्ट टू राइट में नेगेटिव आएंगी पावर जितने डेसिमल प्लेस मूव करवाया, और राइट टू लेफ्ट में आपका पॉजिटिव आएंगी पावर जितने आप डेसिमल पॉइंट मूव करवाओगे। अब आपका सपोज नंबर है six two zero zero, okay, point zero. एक चीज़ और ध्यान रखना बच्चों, अगर आपका इसमें आपका ये डेसिमल, ये सिंपल ये डिजिट होती, पॉइंट दिया नहीं होता, तो जिस डिजिट में आपका पॉइंट नहीं भी दिया हुआ है उसमें हम डेसिमल पॉइंट को कहाँ पे लेंगे, आपका डेसिमल पॉइंट आपका आता है लास्ट में। तो that means उसमें भी हमने जिसमें डेसिमल पॉइंट नहीं दे रखा है तो उसको छोड़ के नहीं आ जाना है कि इसमें डेसिमल पॉइंट नहीं है, ये साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट नहीं होगा। जिस डिजिट में आपका डेसिमल पॉइंट नहीं है उसमें हम डेसिमल पॉइंट को लेंगे लास्ट में, और फिर हम उस डेसिमल पॉइंट को फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट्स के पीछे सेट करने के लिए हमने उसे राइट टू लेफ्ट मूव करवाया या लेफ्ट टू राइट मूव करवाया। इसके बेस पे हम टेन टू द पावर को क्या करेंगे, रेज करेंगे। ओके, अब इसमें आपका डेसिमल पॉइंट कहाँ जाएगा, वही फर्स्ट नॉन जीरो के पीछे यहाँ पे हमें लाना है। तो आपको कितने डेसिमल प्लेस मूव करवाना पड़ेगा इसको, first, second, third, that means आपको तीन डेसिमल प्लेस आपका मूव करेगा आपका डेसिमल पॉइंट। और कहाँ से कहाँ को करेगा, हमने मूवमेंट कराया ऐसे, डेसिमल पॉइंट आपका यहाँ से यहाँ गया तो मतलब आपका इस ओर बढ़ रहा है। तो ये कौन सा मूवमेंट है, ये आपकी राइट हैंड साइड है, ये आपकी लेफ्ट हैंड साइड है। तो when we move decimal point from right to left then ten to the power raise always in positive. आपका जो टेन टू द पावर है वो आप हमेशा पॉजिटिव में आएंगी। ओके, तो आपका क्या हो गया, आपका फाइनल आंसर हो जाएगा six two zero zero point zero का मैंने डेसिमल पॉइंट लगाया यहाँ पे, तो मैं इसे लिखूंगी सिक्स पॉइंट टू, फिर जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, into ten to the power three, और कैसे थ्री, प्लस में थ्री, तो प्लस लिखना जरूरी नहीं होता है। तो इस तरह से हम आपका किसी भी नंबर को साइंटिफिक नोटेशन में रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
सिर्फ आपने ध्यान ये रखना है, सबसे पहले जैसे ही आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करो या आप साइंटिफिक नोटेशन का क्वेश्चन देखो तो आपके माइंड में एक चीज़ आनी चाहिए कि साइंटिफिक नोटेशन है क्या। साइंटिफिक नोटेशन आपका एक टेक्निक है जिसमें हम किसी भी नंबर को टेन टू द रेज में एक्सप्रेस करते हैं। अब टेन टू द रेज में हमें एक्सप्रेस करने के लिए आपका डेसिमल पॉइंट को मूव करवाना पड़ता है। या तो हम उसे लेफ्ट टू राइट मूव करवाएंगे। If we move decimal point left to right, then आपका जितने भी आपने डेसिमल प्लेस क्या करे मूव करवाया डेसिमल पॉइंट को, आपकी टेन टू द पावर उतनी नेगेटिव आएगी। और अगर आपका decimal point right to left move कर रहा है तो आपकी जितने भी डेसिमल प्लेस आपके डेसिमल पॉइंट ने मूव करे टेन टू द पावर उतनी पॉजिटिव आएंगी। Okay, I hope you like this video. Thank you for watching.